Congress सांसद और नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi ने अपने तीन दिन के America दौरे के दौरान पीएम मोदी, आरएसएस और सिखों पर कई बड़े बयान दिए, जिस पर भारत में BJP के नेताओं ने काफी बवाल काट दिया। आलम यह है कि BJP ने उनके इस बयान को देश विरोधी तक करार दे दिया है। 11 सितंबर को BJP नेता सुधांशु त्रिवेदी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके Rahul Gandhi को जमकर घेरा। सुधांशु त्रिवेदी ने कहा, Rahul Gandhi को भारत विरोधी मित्रों की सूची में एक और उपलब्धि हासिल हुई है, जब पन्नू ने उनकी तारीफ की है। यानी पाकिस्तान से लेकर पन्नू तक उनकी तारीफों के पुल गढ़े जा रहे हैं। जरा सुनिए सुधांशु त्रिवेदी ने क्या कुछ कहा।
पाकिस्तान गवर्नमेंट के द्वारा ले जाए गए उन चुनिंदा अमेरिकी सांसदों में से एक थी जिन्हें पाक अधिकृत कश्मीर में ले जाकर पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से विजिट कराया गया। Rahul Gandhi जी भारत के इतिहास के पहले नेता प्रतिपक्ष बन चुके हैं जिनका नाम एक समय पर पाकिस्तान ने संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत विरोधी अपने वक्तव्य में प्रयोग किया था। अपने उनके भारत विरोधी मित्रों की श्रृंखला में एक और उपलब्धि Rahul Gandhi को प्राप्त हुई है। He has further added another feather to his cap of anti India friends, जब पन्नू ने उनकी तारीफ की है, यानी पाकिस्तान से लेके पन्नू तक के और इल्हान उमर तक उनकी तारीफों में जो पुल गढ़े जा रहे हैं उसमें एक नया नाम और भी है। ये जनाब हैं मुशफिकुल फजल। ये वो पत्रकार हैं, आप सबको ध्यान हो, जिन्होंने व्हाइट हाउस की प्रेस कॉन्फ्रेंस में और यूएन स्पोक्स पर्सन से अरविंद केजरीवाल के बारे में, अरेस्ट के बारे में सवाल पूछा था। ये है वो महोदय। अब आइए साहब, और ये महोदय जो हैं, देखिए कितने मधुर भाव से सेल्फी ले रहे हैं Rahul Gandhi जी के साथ। और Rahul Gandhi जी और उनके चच्चा जो बता चुके थे कि वेस्ट वाले अरब से आए हैं और नॉर्थ वाले यूरोप से आए हैं, ईस्ट वाले चाइना से आए हैं, दक्षिण भारत वाले अफ्रीका से आए हैं। ये चतुर्दिक प्रतिभा के धनी जो इनके सैम हैं, उनके साथ ये बैठे हुए हैं। अब ये इल्हान उमर के साथ मुस्कुराहट बिखेरती हुई और हर भारतवासी को दिल को चीरती हुई ये तस्वीर है।
तो आइए ऐसे में हम आपको बताते हैं कि आखिर अपने भाषण में Rahul Gandhi ने क्या कहा था, जिस पर BJP आग बबूला हो गई।
दरअसल America यात्रा के दौरान rahul gandhi ने वर्जीनिया में एक भाषण दिया था, जहां उन्होंने भारतीय अमेरिकी समुदाय के सैकड़ों लोगों से बातचीत की थी। और इस दौरान rahul gandhi ने कहा था कि आरएसएस कुछ धर्मों, भाषाओं और समुदायों को अन्य की तुलना में कमतर मानती है। उन्होंने कहा कि भारत में राजनीति के लिए नहीं बल्कि इसी बात की लड़ाई लड़ी जा रही है। उन्होंने कहा कि सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि लड़ाई किस बारे में है। Congress नेता ने कहा कि लड़ाई इस बात की है कि क्या एक सिख को भारत में पगड़ी या कड़ा पहनने का अधिकार है या नहीं, या एक सिख के रूप में वो गुरुद्वारा जा सकते हैं या नहीं। सुनिए rahul gandhi ने क्या कहा था।
See, first of all, you have to understand what the fight is about. Fight is not about politics. That is superficial. What is your name? Brother, yeah, with the turban? What is your name? Balinder Singh. The fight is about whether he, as a Sikh, is going to be allowed to wear his turban in India. Or he as a Sikh is going to be allowed to wear a kada in India. Or he as a Sikh is going to be able to go to Gurdwara. That's what the fight is about. And not just for him.
तो वहीं rahul gandhi के इस बयान पर खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू ने अपना समर्थन दिया था। rahul gandhi के बयान को जायज ठहराते हुए गुरपतवंत सिंह पन्नू ने कहा कि rahul gandhi ने काफी बोल्ड स्टेटमेंट दिया है। उनका यह बयान सिख फॉर जस्टिस के अलग खालिस्तान देश की मांग को जस्टिफाई करता है। पन्नू ने कहा कि भारत में सिखों की हालत पर rahul gandhi ने जो बयान दिया है वो न केवल साहसिक है बल्कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से भारत में सिखों पर हो रहे अत्याचार को दिखाता है। ये पंजाब की आजादी के लिहाज से सिख फॉर जस्टिस के रुख की भी पुष्टि करता है। यही नहीं, देखिए नेता प्रतिपक्ष rahul gandhi ने America दौरे के दौरान अमेरिकी सांसदों के एक डेलीगेशन से मुलाकात की थी। इस मुलाकात की कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हुई, जिन पर विवाद हुआ। इन तस्वीरों में rahul gandhi के साथ भारत विरोधी इल्हान उमर भी नजर आ रही हैं। तो rahul gandhi ने अपने तीन दिन के इस दौरे में जो कुछ बातें कही उसको लेकर भारत में लगातार सियासी माहौल गरमाया हुआ है। सवाल यह है कि rahul gandhi जब भी विदेश जाते हैं उसके बाद इस तरह की कोई ना कोई बात जरूर करते हैं जिसके बाद भारत में उस पर बवाल कटना तय हो जाता है। आखिर ऐसा क्यों है? क्या ये एक राजनीतिक दशा दिशा पहले ही तय करके उन भाषणों को तैयार किया जाता है? लेकिन अब BJP जो आरोप लगा रही है, Congress की तरफ से उसका पूरा जवाब क्या दिया जाता है, ये भी देखने वाली बात होगी। और क्या इसके सियासी फायदे Congress पार्टी उठा पाएगी, ये भी बड़ी बात है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।